नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार को इसी महीने 9 साल पूरे हो रहे हैं। इस मौके पर सभी मंत्रालयों से उपलब्धियों का ब्यौरा मांगा गया है। इसके लिए एक फॉर्मेट भी तय किया गया है। 9 मई तक सभी मंत्रालयों से जानकारी देने को कहा गया है। मालूम हो कि पीएम नरेंद्र मोदी ने अपने दूसरे कार्यकाल के लिए 30 मई 2019 को शपथ ली थी। इस फॉर्मेट में यह जानकारी मांगी गई है कि केंद्र में मोदी सरकार आने से पहले क्या हालत थे और अब क्या सुधार हुआ है। तय फॉर्मेट में 3 बिंदुओं पर जानकारी मांगी गई है। पहली, 5 सबसे बड़ी उपलब्धियां। हर मंत्रालय ने अपनी 5 सबसे बड़ी उपलब्धियों की जानकारी मांगी गई है। हर उपलब्धि की जानकारी 2 से 3 लाइन में देने को कहा गया है। अगर कोई इम्पोर्टेड योजना हो तो उसके बारे में प्रमुखता से बताने को कहा गया है। दूसरा, फ्लैगशिप योजनाओं की प्रगति रिपोर्ट। हर मंत्रालय से कहा गया है कि वो अपनी प्रमुख फ्लैगशिप योजनाओं की प्रगति के बारे में रिपोर्ट दे। इनमें योजना से जुड़े डेटा, सबसे बड़ा काम और भविष्य के बारे में प्लान बताने को कहा गया है। तीसरा, 2014 से पहले और अब तक की प्रगति की रिपोर्ट। हर मंत्रालय से कहा गया है कि वो अपने मंत्रालय के बारे में 2014 से पहले और आज तक की प्रगति की तुलना करें। इसमें काम और आय अंतर को प्रमुखता से बताने को कहा गया है। इन 9 सालों में होने वाले महत्वपूर्ण सुधारों, नीतियों में परिवर्तन और तरक्की के बारे में बताने को कहा गया है। सभी मंत्रालयों से कहा गया है कि फॉर्मेट में तुरंत जानकारी भेजें।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।